ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। स्वागत है आपका Money Central में। मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से खबरों पर चर्चा शुरू की जाए उससे पहले आप देखिए ऑन द शो आज कौन सी खबरें Money Central का हिस्सा हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे। शुरुआत होगी गेहूँ की महँगाई थामने के लिए सरकार का नया प्लान, क्या काम आएगा? ऑनलाइन Discount पर क्यों चली कैंची? क्यों Dollar की खरीदारी कर रहा रिजर्व बैंक? मुश्किल में फंसे Ashneer Grover। Gutka कंपनियों पर चलेगा जीएसटी का डंडा। और Turkey के समुद्र में लग गया जाम। किस बात का जैम है, कितना ट्रैफिक है, क्या हुआ है, क्यों लगा है, इस सब पर चर्चा करेंगे विस्तार से। शुरुआत गेहूँ की खबर से। गेहूँ की महँगाई को काबू में करने के लिए सरकार जल्द केंद्रीय पूल से खुले बाजार में स्टॉक जारी कर सकती है, बेच सकती है। रिपोर्ट्स की माने तो 20 से 30 लाख टन गेहूँ खुले बाजार में जारी हो सकता है। इसके लिए एफसीआई ने पच्चीस सौ, बाईस सौ पचास रुपए क्विंटल का भाव तय किया है, जबकि खुले बाजार में कीमतें इससे बहुत ज्यादा हैं। खुले बाजार में कीमतें 3000 के आसपास भी अगर कुछ मंडियों की आप बात करें। उधर गेहूँ के बढ़े हुए भाव की वजह से इस साल गेहूँ की खेती में जोरदार इजाफा देखने को मिला है। कोई नई बात नहीं है, जब किसी फसल के अच्छे दाम मिलते तो किसानों को उत्साह होता है। 9 दिसंबर तक देश भर में गेहूँ का रकबा पिछले साल के मुकाबले 25% आगे चल रहा है। कृषि मंत्रालय के आंकड़े बताते हैं कि 9 दिसंबर तक देश भर में 255 लाख हेक्टेयर में गेहूँ की खेती हो चुकी है। पिछले साल इसी दौरान 203 लाख हेक्टेयर में खेती हुई थी। सर, क्या एफसीआई के पास इतना गेहूँ है कि वो खुले बाजार में बेच सके और बेच भी दिया तो क्या कीमतें काबू आएँगी?
शुभम, ये फैसला जो, जिसके संकेत हमें मिल रहे हैं एफसीआई की तरफ से, इसमें दो महत्वपूर्ण संकेत छिपे हुए हैं। पहली चीज़ तो कि अभी तक पिछले पंद्रह दिन तक, अगर आप दो हफ्ते पहले तक देखें तो सरकार की तरफ से अलग-अलग तरह से संकेत दिए जा रहे थे कि गेहूँ की बढ़ती हुई कीमतों के बावजूद सरकार के पास अनाज भंडार में इतना पर्याप्त गेहूँ नहीं है कि वो बाजार में, खुले बाजार में बेच सके। और उसकी वजह थी कि जो मिलर्स हैं, जो फूड प्रोडक्ट बनाने वाले हैं, उनके लिए गेहूँ की shortage हो रही थी और जिसके कारण हमने बाजार में, में गेहूँ की कीमतें तीस रुपये किलो तक, तीन हज़ार रुपये तक पहुँचते हुए देखी। अब यहाँ से जो संकेत मिला है या जो सरकार की तरफ से इशारा किया गया है, वो दो महत्वपूर्ण बदलावों का आने वाले समय में, में, में इशारा करता है। पहली चीज़ तो ये कि फिलहाल जो एफसीआई से जो सूचना मिल रही है उस हिसाब से आ, उसके पास आ, वीट का स्टॉक बफर नाम से थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन उसके बाद भी वो पर्याप्त नहीं है। ऐसा लग रहा है कि एफसीआई ने बाजार में दखल करने का फैसला या प्रस्ताव इसलिए लिया है क्योंकि दिसंबर के बाद से गरीब कल्याण योजना बंद करने की तैयारी चल रही है। हमें याद होगा कि गुजरात चुनाव से पहले सरकार ने इसे केवल दिसंबर के अंत तक के लिए बढ़ाया था।
वित्त मंत्रालय लगातार इस बात पर दबाव बना रहा है कि खाद्य सब्सिडी के बढ़ते हुए बिल को देखते हुए गरीब कल्याण योजना को बंद किया जाए। सरकार को इस बार अपनी डिमांड फॉर ग्रांट्स में फूड सब्सिडी के लिए अतिरिक्त पैसा भी संसद से मंजूर कराना पड़ा है, जो बजट के अलावा है। तो अब जबकि गरीब कल्याण योजना के लिए जाने वाला अनाज बंद होगा तो शायद एफसीआई के पास थोड़ा सा जगह बचेगी या थोड़े थोड़ा सा अनाज बचेगा, जिसके जरिए वो बाजार में कीमतें कम करने के लिए दखल दे सकता है। और इसलिए एफसीआई जिस कीमत पर गेहूं बेचने जा रहा है वो बाजार की कीमत से काफ़ी नीचे है, बाईस साढ़े बाईस रुपये किलो के हिसाब से है, जबकि बाजार में तीस रुपये की रुपये की कीमत है। ये जब भी एफसीआई अपनी ओपन सेल करता है तो ये गेहूं ब्रेड मैन्युफैक्चरर्स को थोक में काम में में खाद्य उत्पाद बनाने वालों को मिलता है। इस बात की संभावना बनती दिखाई दे रही है। दूसरी चीज़ ये कि गेहूं की आ, की बुवाई का आंकड़ा जो आपको शुभम ने बताया वो और थोड़ा भरोसे की वजह बन रहा है एफसीआई के लिए कि जब तक ये प्रक्रिया शुरू होगी तब तक गेहूं की नई फसल आना शुरू हो जाएगी और अगले दो महीने तक इस बफर स्टॉक से काम चलाया जा सकता है और उसके बाद गेहूं की नई फसल की आमद बेहतर होने की उम्मीद है, जो पिछले साल नहीं रही, मतलब इस साल के के रबी सीजन में में अच्छी नहीं रही थी।
एक और ग्रेन की बात, मक्का की। मक्का की कीमतों में देखी जा रही तेजी की वजह से फूड प्रोसेसिंग मंत्रालय ने वाणिज्य मंत्रालय को मक्का निर्यात पर रोक लगाने की सिफारिश की है। सर, मक्के के निर्यात पर भी पाबंदी की बात क्यों होने लगी? पहले गेहूं था, फिर टूटा चावल था, अब मक्का।
मक्का भी उलझ रहा है। हमने तीसरी बड़ी फसल की तरफ देखा है जहां हम सरकार को को बाजार में कमी और बढ़ती कीमतों का असर दिखाई दे रहा है। मक्के की कीमतों में हमने ते, में तेज़ी से बढ़ोतरी देखी है, करीब करीब इक्कीस सौ तिहत्तर रुपये पर क्विंटल के आसपास हैं। पिछले साल भी इसी के आसपास बाईस सौ रुपये पर क्विंटल के आसपास maize की कीमत थी। वजह उसकी ये है कि इस समय मक्के की मांग साउथ ईस्ट एशिया में में तेज़ी से बढ़ी है और भारत के निर्यातकों को इसे वहाँ कैटल फीड में, आ, में जानवरों के चारे के तौर पर खाने के लिए भेजने में बेहतर ऑर्डर मिल रहे हैं, जबकि भारतीय बाजार में बहुत सारे कैटल फीड प्रोड्यूसर्स इसका इस मांग कर रहे हैं कि अगर कीमतें कम नहीं हुई तो भारतीय बाजार में पशुओं के चारे की समस्या होगी और चुनौती होगी। हमें यहाँ याद रखना होगा कि भारत में दूध की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं, पशु चारे का संकट भी रहा और पशु चारे की कमी के कारण दूध की कीमतें भी बढ़ी हैं। तो शायद यहाँ भी सरकार दखल करके मक्के के निर्यात को रेगुलेट करके सीमित करने की तैयारी कर रही है। भारत ऐसा संकेत है कि साउथ ईस्ट एशिया के के देशों में भारतीय मक्के की मांग और और बेहतर कीमत इस समय उपलब्ध हो रही है।
ऑनलाइन अगर आप शॉपिंग रेगुलर करते हैं तो आपने भी क्या ये महसूस किया है कि वहां पर जो Discount मिल रहे थे अब नहीं मिल रहे हैं? ऐसा इसलिए क्योंकि Online Grocery कारोबार में बढ़ोतरी के बावजूद ई कॉमर्स कंपनियों ने हाल के महीनों में ग्राहकों को दिए जाने वाले Discount पर कैंची चलाई है और प्रोडक्ट की कीमतों में बढ़ोतरी की है। ब्रोकिंग कंपनी मोतीलाल ओसवाल की एक रिपोर्ट जारी हुई। उस रिपोर्ट में पता चला कि अक्टूबर और नवंबर के दौरान e-grocery कंपनियों ने उत्पादों के दाम चार से छह फीसद बढ़ाए हैं। वहीं क्विक कॉमर्स कंपनियों ने सात से नौ फीसद का इजाफा इजाफा किया है अपने दामों में। सर, कंपनियां Discount क्यों घटा रही हैं?
ये महंगाई देखिए यहाँ तक भी फैल गई। खाद्य उत्पादों की महंगाई जिस पे लगातार दबाव बना हुआ है और हम इस पर लगातार चर्चा कर रहे हैं। अब धीमे धीमे हमें ई कॉमर्स की वेबसाइट्स के ऊपर भी पर दिखती है, प्लेटफॉर्म पर भी भी मिलती दिखाई दे रही है। फिलहाल अभी जो एफएमसीजी कंपनियां हैं उनकी करीब करीब सात फीसदी बिक्री, आईटीसी जैसी कंपनी की सात फीसदी बिक्री online Grocery से आती है। डाबर और टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स नौ से दस परसेंट सामान online Grocery के जरिए बेचते हैं। हालांकि खुले बाजार के की तुलना में ये छोटा हिस्सा है, लेकिन एक बड़ा वर्ग शहरों में कम से कम ऑनलाइन सामान खरीद रहा है ग्रॉसरी स्टोर से, और यहाँ कीमतों में बढ़ोतरी कच्चे माल की की आ, की दरों में बढ़ोतरी के कारण हो रही है। और दूसरा ये भी समझना ज़रूरी है कि भारत के ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म अभी मुनाफे में तो है नहीं, ऑनलाइन बेचने वाली कंपनियां कंपनियां लगातार नुकसान में भी हैं क्योंकि उनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, और इस वजह से भी अब आपको महंगाई केवल अपने पड़ोस के स्टोर पर ही नहीं महसूस होगी, बल्कि आपके मोबाइल फ़ोन पर भी, आप पर भी जो आप ऑर्डर कर रहे होंगे उसमें महंगाई महसूस होगी। मोतीलाल ओसवाल की रिपोर्ट बताती है कि जो टाटा समूह की कंपनी है बिग बास्केट जो ऑनलाइन ग्रॉसर है, इसके अलावा डी मार्ट है, इन्होंने पाँच से छः परसेंट अपनी कीमतें बढ़ाई हैं। और इसके साथ शुभम जो डेवलप जो जो कंपनियां और जो डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स हैं डुंजो और जेप्टो जैसे, इन्होंने भी जो सामान खरीद कर अलग से से डिलीवर करते हैं, इन्होंने भी अपने यहाँ नौ से ग्यारह फीसदी मूल्य बढ़ाया। अगर इसे आप जेब से बाहर निकलकर पूरे स्टार्टअप स्पेस के बारे में देखें तो जिस पर हम लगातार कहते रहें कि स्टार्टअप कंपनियां अब अपने रेवेन्यू मॉडल विकसित करने की कोशिश कर रही हैं, वो अपने घाटे में कमी करने की पूरी कोशिश कर रही हैं और वो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स के ऊपर हमें होता दिखाई दे रहा है।
भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल के हफ्तों में अपना विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ाने के लिए अमेरिकी करेंसी Dollar में खरीद बढ़ाई है। रिपोर्ट्स की माने तो 2 दिसंबर को खत्म हफ्ते के दौरान RBI ने करीब 8 अरब Dollar की खरीदारी की है। शायद यही वजह है कि 2 दिसंबर को खत्म हुए हफ्ते के दौरान देश के विदेशी मुद्रा भंडार में 11 अरब Dollar की बढ़ोतरी हुई और कुल रिजर्व बढ़कर 561 अरब Dollar तक पहुंच गया। हालांकि Forex Reserve में हुई बढ़ोतरी की एक वजह सोने की कीमतों में आई तेजी भी है। RBI के Forex Reserve में सात सौ छियासी टन सोने की हिस्सेदारी है। सोने की कीमतें बढ़ी तो Forex Reserve का जो आकार था या जो उसका मूल्य था वो भी बढ़ गया। सर, विदेशी मुद्रा भंडार RBI बढ़ाने में लगा हुआ है, क्या खास तैयारी है?
रिजर्व बैंक ने अपने विदेशी मुद्रा भंडार को लेकर अपने नज़रिए में करीब एक महीने पहले बदलाव किया था। अब इससे एक महीने पहले तक रुपए की गिरावट को थामने के लिए रिजर्व बैंक विदेशी मुद्रा भंडार में भंडार से पैसे Dollar निकालकर बाजार में छोड़ रहा था और रुपए की गिरावट थामने की कोशिश कर रहा था। जैसे ही रुपया इक्यासी बयासी के ऊपर निकला, अब विदेशी मुद्रा भंडार को बनाए रखना रिजर्व बैंक की बड़ी चिंता है और इसलिए हमने बिल्कुल बदली हुई रणनीति के तहत RBI को बाजार से Dollar खरीदते हुए देखा है। हालांकि बाजार में Dollar की आपूर्ति उतनी ज़्यादा नहीं है क्योंकि निर्यात भारत के, के कम है, भारत के लिए आयात की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, महंगाई के कारण और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कीमतें बढ़ने के कारण भारत के आयात का मूल्य भी बढ़ा है। अगर मात्रा नहीं भी बढ़ रही है तो मूल्य के स्तर पर भी बढ़ोतरी हो रही है। जो भी डॉलर्स का बड़ा इनफ्लो बाजार में दिखाई दे रहा है वो वो शेयर बाजारों के के जरिए हो रहा है, तो उसमें विदेशी निवेशक कभी खरीदारी करते हैं, बिकवाली करते हैं, लेकिन ये साल विदेशी निवेशकों के निवेश के लिहाज से पिछले साल से काफ़ी कमज़ोर रहने वाला है। तैयारी शायद एक चेस इसकी है कि अगर आने वाले साल में में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गतिविधियां ज़्यादा जटिल हों, युद्ध लंबा खींचे और एक बार फिर डॉलर की इंडेक्स की मजबूती आए, तो उसके से पहले भारत के पास विदेशी मुद्रा भंडार की सुरक्षा पर्याप्त होनी चाहिए। पर यहाँ एक पेच है, वो ये कि रुपए में हमें उतनी मजबूती नहीं दिखाई दी है जितनी विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी दिखाई दी है। विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ाने के लिए रिजर्व बैंक जिस रफ्तार से डॉलर खरीद रहा है उसकी रोशनी में रुपया मजबूत होता नहीं दिख रहा है, यानी रुपए का आउटफ्लो अभी भी काफ़ी ज़्यादा है। बाजार से डॉलर की डिमांड अभी भी बाजार में बहुत ज़्यादा है और अब डॉलर के बा, के बायर बाजार में ज़्यादा हो गए हैं, जिनमें भारत का केंद्रीय बैंक भी सबसे बड़ा डॉलर का बायर हो गया। अभी तक डॉलर खरीदने जा रही थी तेल कंपनियां, अभी तक डॉलर खरीदने जा रहे थे भारतीय बाजार में विदेशी निवेशक जो निवेश करके निकाल रहे थे, और अब उनमें रिजर्व बैंक भी शामिल हो गया है।
इंश्योरेंस रेगुलेटर इरडा बीमा क्षेत्र में एक के बाद एक सुधार कर रहा है। ताजा प्रस्ताव कार और दोपहिया वाहनों के लिए है। इसके तहत कारों के लिए तीन साल और दोपहिया वाहनों के लिए पांच साल के बीमा कवर का प्रस्ताव रखा गया। इस प्रस्ताव पर फिलहाल स्टेक होल्डर्स की राय मांगी गई है। सर, ये पॉलिसी कैसे काम करेगी जो नया प्रस्ताव आया हुआ है, अगर अगर ये लागू होता है तो?
शुभम, ये बड़ा सुधार है और हम लगातार बीमा क्षेत्र में IRDAI की तरफ से किए जा रहे एक के बाद एक सुधारों पर चर्चा कर रहे हैं। भारत में लंबे समय के बाद इंश्योरेंस सेक्टर में प्रोडक्ट के स्तर से, प्रोसेस के स्तर से, कंपनियों को दी जाने वाली रियायतों के स्तर से, निवेश के स्तर से चौतरफा एक बड़ा फ्रेमवर्क बनकर आ रहा है सुधारों के लिए। और उसमें ये सुधार प्रोडक्ट की साइड से, अभी तक जो सुधार भी IRDAI ने सजेस्ट किए हैं उसमें से कंपनियों को में पूंजी की और उनके लिए जो मार्जिन्स की की चुनौती है है सॉल्वेंसी मार्जिन्स को उन्हें कम करने की बात थी, फिर उसके बाद उन्हें विस्तार करने की सुविधा दी गई थी। सरकार भी लाइसेंसिंग नॉर्म में बदलाव बदलाव कर रही थी। यहाँ दो इंपॉर्टेंट बदलाव IRDAI ने अपने प्रस्ताव में रखे हैं स्टेक होल्डर्स के लिए। पहली चीज़ तो ये कि एक पॉलिसी के स्ट्रक्चर में, कार पॉलिसी के स्ट्रक्चर में जो ड्राफ्ट प्रपोजल है IRDAI का, वो कहता है कि अब प्राइवेट कारों के लिए के लिए तीन साल की और टू व्हीलर के लिए पाँच साल की बीमा पॉलिसी खरीदी जा सकेगी। आमतौर पर ऐसा इससे पहले नहीं होता था। और इसके साथ जो थर्ड पार्टी लायबिलिटी का का टर्म है वो भी इसके साथ शामिल होगा। इससे इसकी डिमांड बहुत लंबे समय से थी, क्योंकि आमतौर पर लोग तीन से चार साल तक कारें कम से कम रखते हैं हैं और उन्हें हर साल इसे रिन्यू कराना पड़ता है। इस प्रक्रिया से प्रीमियम की में भी कमी आएगी, क्योंकि आप हर साल प्रीमियम रिन्यू कराते हैं और लोगों के लिए भी इंश्योरेंस को, को बार बार रिन्यू कराने का की समस्या कम होगी।
नहीं होगा।
आमतौर पर बीमा लॉन्ग टर्म प्रोडक्ट समझा जाता है, लेकिन कार इंश्योरेंस या व्हीकल इंश्योरेंस बहुत ही शॉर्ट टर्म है, एक साल के लिए रहता है। इसके अलावा एक और बड़ा सुझाव सुझाव जो इसके, इसमें आया है वो ये आया है कि ये जो प्रोडक्ट है इसकी प्राइसिंग कैसे की जाएगी, इसके लिए IRDAI ने बीमा कंपनियों से और एक्चुरियल से बाकी लोगों से बात करके उनकी राय मांगी है। उनका उस, क्योंकि लॉन्ग टर्म discounts भी इसमें होंगे, इसमें क्लेम्स कैसे सेटल किए जाएंगे, ये सारी व्यवस्था आमतौर पर एक साल के बीमा को ध्यान में रखकर तय की जाती है, तीन साल के बीमा को ध्यान में रख के नहीं तय की जाती। ये एक महत्वपूर्ण सुधार होने वाला है। आ, इस इसमें IRDAI ने यह भी कहा है कि जो नो, नो क्लेम बोनस की व्यवस्था होती है एक साल के बीमा में, उसको रेगुलराइज करने के लिए, उसे बदलने के लिए भी क्या सुझाव सुझाव दिया जाए। पर यह बड़ी बड़ा सुधार है कम से कम ऑटो इंश्योरेंस के सेक्टर में।
सर, इसके अलावा बैंकों से भी कहा गया, IRDAI की तरफ से दिशा निर्देश दिए अभी पिछले हफ्ते कि वो बीमा के क्षेत्र में तेजी से आगे बढ़े, ये सिफारिशें क्या हैं?
IRDAI बैंक बैंकों को और ज़्यादा बीमा के विस्तार में भागीदारी की छूट दे रहा है। हमें पता है शुभम कि बैंकों को बीम अलग अलग कंपनियों के साथ या अलग अलग बीमा कंपनियों के साथ समझौतों के तहत उनके उत्पाद बेचने के लिए अपने नेटवर्क से से बेचने की सुविधा देने देने की इजाज़त मिली हुई है। इसे बैंक का इंश्योरेंस मॉडल कहते हैं। इस बैंक इंश्योरेंस मॉडल को और ज़्यादा बड़ा करते हुए IRDAI ने कहा है कि अब जितने भी बैंक हैं वो नौ लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों के साथ, नौ जनरल इंश्योरेंस कंपनियों के साथ और नौ हेल्थ इंश्योरेंस कंपनियों के साथ एक साथ उनके प्रोडक्ट बेच सकेंगे। अभी तक ये केवल तीन और दो के साथ था, यानी अगर कोई बैंक है, मान लीजिए उदाहरण के लिए के लिए एसबीआई बैंक है, तो अभी तक वो केवल तीन तीन कंपनियों के साथ, तीन लाइफ में और दो जनरल के साथ समझौते कर सकता था। अब आमतौर पर एक बैंक सत्ताईस के आसपास बीमा कंपनियों के उत्पाद बेच सकेगा। बीमा कंपनियों की सबसे बड़ी चुनौती बाजार में यह है कि उनके पास डिस्ट्रीब्यूशन का बड़ा नेटवर्क नहीं है और बैंकों के पास डिस्ट्रीब्यूशन का बड़ा नेटवर्क है। तो अब इसके बाद लोगों तक बीमा उत्पादों की पहुंच बढ़ाने में सुविधा मिलेगी। अब ये पहुंच बढ़ने के साथ बीमा कंपनियां उत्पादों में क्या बदलाव करती हैं, वो उत्पाद उत्पादों की कीमत कम करती हैं और अच्छे और अलग अलग आय वर्ग के उत्पाद लेकर आती हैं, इस पर बाजार की निगाहें रहेंगी।
फिनटेक कंपनी BharatPe ने कंपनी के संस्थापक और पूर्व मैनेजिंग डायरेक्टर Ashneer Grover और उनके परिवार के खिलाफ सिविल और क्रिमिनल मुकदमा किया है। कंपनी ने Ashneer Grover और उनके परिवार से नवासी करोड़ रुपए हर्जाने की मांग की है और सबूत नष्ट करने और साक्ष्य के साथ हेराफेरी करने का भी आरोप लगाया है। सर, किस तरीके के आरोप लगे हैं Ashneer Grover पर?
Ashneer Grover का ये दूसरा चेहरा है। एक चेहरा हम उनका सोशल मीडिया पर देखते हैं जिसमें हमें दिखता है कि वो एक इन्फ्लुएंसर हैं, लेकिन BharatPe के भीतर Ashneer Grover के दौर से लेकर आज तक काफ़ी कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। और अब जो जो उसके अंदर आया है वो निकल कर इस 2800 पेज के पेज के की करीब करीब आरोप पत्र में जो मुकदमा उनके ऊपर किया गया और अट्ठासी दशमलव सड़सठ करोड़ के भुगतान की आ, की मांग की गई है प्रबंधकों ने BharatPe की तरफ से। इसमें Ashneer Grover, उनका, उनकी पत्नी, उनका, उनके पिता, उनके परिवार के बाकी सदस्य शामिल हैं। इसमें यह कहा गया है कि Ashneer Grover ने कई सारे फर्जी बिल बनाए, कई सारे फर्जी वेंडर्स रखे, भुगतानों में तम, में तमाम तरीके की गलती की, जो कंपनी के पैसे थे या कंपनी का फंड था उसको मिसअप्रोप्रिएट किया। इसमें इनके ब्रदर इन लॉ को भी शामिल किया गया है और इसमें इस पर ये व्यवस्था, ये अगर मुकदमा आगे बढ़ता है तो फिर Ashneer Grover को सजा भी हो सकती है।
सजा भी हो सकती है, बिल्कुल, और 10 साल तक की सजा का प्रावधान है। सर आ, इसके इतर भी अगर आप देखें तो BharatPe में सब कुछ सही नहीं चल रहा है, कंपनी में बड़े अधिकारी जा रहे हैं, कंपनी डामाडोल हो रही है, ऐसा क्यों?
2022 से की शुरुआत से, इस साल की शुरुआत से BharatPe का पूरा ढांचा लड़खड़ा गया। हमने BharatPe में बड़ी बड़ी बिटर कंट्रोवर्सी देखी और Ashneer Grover उसके बाद वहां से बाहर निकले और अब अंततः जब साल खत्म हो रहा है तो हमें BharatPe के अंदर क्या हो रहा था, वित्तीय तौर पर कितनी गहरी अनियमितताएं थी, वो खुल के सामने दिखाई दे रहा है। इस पूरे घटनाक्रम के बाद BharatPe में लीडरशिप की समस्या है। इस कंपनी को लीड करने वाली आ, आ, कम, कंपनी का लीडर कौन होगा यह पता नहीं है। आ, इसके बड़े अधिकारी पिछले दो तीन महीनों में अलग-अलग समय पर इसे छोड़कर आगे जा चुके हैं। यह कंपनी अब इस कंट्रोवर्सी के बाद कैसे सर्वाइव करेगी ये देखना होगा।
केंद्र सरकार ने शुक्रवार को चालू वित्त वर्ष के दौरान तीन दशमलव दो पांच लाख करोड़ रुपए के अतिरिक्त खर्च करने के लिए संसद से मंजूरी मांगी है। इस प्रस्ताव में सवा तीन लाख करोड़ रुपए का शुद्ध नगद खर्च और मंत्रालय विभागों की बचत या अतिरिक्त प्राप्तियों से एक दशमलव एक शून्य लाख करोड़ रुपए का सकल अतिरिक्त खर्च शामिल है। अगर आप लगा लीजिए सवा तीन लाख करोड़ रुपए और मांगे हैं सरकार ने और उनतालीस लाख करोड़ का पहले से बजट था, बल्कि उससे ज़्यादा ही चवालीस हज़ार करोड़ और, तो अब करीब करीब भारत के बजट का आकार अगले साल जब आप देखें रिवाइज नंबर में करीब तैंतालीस लाख करोड़ के आसपास दिखेगा। सर, सरकार को ये क्यों करना पड़ रहा है?
खर्च नियंत्रण से बाहर हो रहा है और यहाँ से से हो सकता है कि जब हम ती, तीसरी तिमाही तक पहुँचे, बजट तक पहुँचे, अब दो महीने बजट में रह गए हैं तो सरकार के वित्तीय खर्च की या घाट घाटे की गणित गड़बड़ा जाए या फिर सरकार को बाकी कई जगह से कटौती करनी पड़े। इसमें तीन चार बड़ी मदें हैं जिसके संकेत हमें मिल रहे हैं। एक तो मनरेगा के लिए अतिरिक्त पैसा लिया गया है क्योंकि मनरेगा का पैसा राज्यों के को दिया जाना है। फूड सब्सिडी के लिए अतिरिक्त पैसा मांगा गया है, ऐसा संकेत मिल रहा है। इसके विस्तृत ब्यौरे की प्रतीक्षा है हमें। तेल कंपनियों को जो सस्ता तेल बेच रही हैं और उनके नुकसान की रिकवरी के लिए उन्हें पैसा देने के लिए अतिरिक्त सब्सिडी मांगी गई है। फर्टिलाइजर सब्सिडी के लिए काफ़ी बड़ी राशि मांगी गई है अतिरिक्त डिमांड फॉर ग्रांट्स में। इसके अलावा छोटे छोटे डिमांड्स फॉर ग्रांट्स है और इसलिए ये ऐसी डिमांड फॉर ग्रांट्स है जिसमें सब कुछ कैश आउट को है, यानी सरकार को ये पैसा खर्च करना पड़ेगा, ये केवल अकाउंट सेटलमेंट से काम नहीं चलेगा। अभी शुभम हमारे सामने एक और सेशन बाकी है पार्लियामेंट का, जो बजट सेशन होता है। बजट सेशन में अगले साल का बजट रखा जाता है और इस साल के बाकी हिस्से के लिए डिमांड फॉर ग्रांट्स रखी जाती हैं। तो अब इस बात को देखना होगा कि क्या तीन लाख तीन पाँच दशमलव दो छः लाख करोड़ के अतिरिक्त खर्च के बाद सरकार साल खत्म होते होते और भी ज़्यादा खर्च की एक और नई मांग लेकर आएगी कि अब ये पर्याप्त होगा, इससे साल भर का काम चल जाएगा, क्योंकि इसके बाद फिर हमें जो संशोधित अनुमान दिखाई देंगे उसमें पता चलेगा कि राजकोषीय घाटा नियंत्रण में रहा कि उससे बाहर था।
ये देखना होगा। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत सालाना तीन या उससे ज्यादा गैस सिलेंडर भरवाने वालों का आंकड़ा घट गया है। सरकार ने संसद को बताया कि वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान सालाना तीन या इससे ज्यादा सिलेंडर भरवाने वाले उपभोक्ताओं का आंकड़ा चार दशमलव नौ नौ करोड़ दर्ज किया गया, जबकि वित्त वर्ष 2020-21 में यानी ठीक एक साल पहले के अंत में यह आंकड़ा करीब पाँच दशमलव नौ नौ करोड़ का था। सर, क्यों घटने लगे सिलेंडर भरवाने वाले?
करीब करीब एक करोड़ उज्ज्वला योजना के उपभोक्ताओं ने तीन सिलेंडर के बाद अपना रिफिल नहीं लिया। यानी अगर आप इसे ये माने कि तीन सिलेंडर के बाद उन्होंने खाना बनाने के लिए किसी दूसरे साधन का इस्तेमाल करना शुरू किया, चाहे वो धुआँ या लकड़ी कोई चीज़ हो। वजह क्या? वजह ये कि तीन सिलेंडर तक ही फ्री सिलेंडर की उपलब्धता है उज्ज्वला योजना में, और इसके बाद फिर जब फ्री सिलेंडर मिलने बंद हुए तो लोगों ने रिफिल नहीं रिफिल नहीं कराया। उज्ज्वला के जो लाभार्थी हैं वो जिस इलाके से या जिस क्षेत्र से आते हैं वहाँ मजदूरी और कमाई में बड़ा दबाव हमने देखा है, और ये दबाव अलग अलग आंकड़ों में इससे भी निकल कर आता है। हमने पर्सनल फाइनेंस सर्वे में भी पाया था कि जिस क्लास के लिए ये स्कीम बनाई गई उसकी उसके इनकम लेवल्स पे काफ़ी दबाव हुआ है और काफ़ी नुकसान हुआ है ग्रामीण इलाकों में लोगों की इनकम में और आय में। दूसरी महत्वपूर्ण बात ये कि सरकार उज्ज्वला योजना में बारह सिलेंडर देती है, उसमें से तीन फ्री के बाद फिर बाकी सिलेंडर्स के ऊपर दो सौ रुपये रुपये की सब्सिडी दी जाती है एक रिफिल के ऊपर। ये सब्सिडी के बाद भी इस इन परिवारों के लिए, इस आय वर्ग के लिए सब सिलेंडर खरीदना मुश्किल पड़ रहा था, भारी पड़ रहा था। तो या तो मुफ्त दिया जाए तब उज्ज्वला योजना में में सक्रियता दिखाई देगी देगी या फिर सब्सिडी बढ़ाई जाए तब शायद इसमें इसमें बढ़ोतरी होगी। लेकिन हाँ, अगर आप एक दूसरा आंकड़ा देखें उज्ज्वला के बारे में तो वो आंकड़ा बताता है कि जो पर कैपिटा कंजम्पशन है उज्ज्वला योजना का, प्रति व्यक्ति खपत है, वो रात औसत रूप से बढ़ रही है है दो हज़ार बाईस में में करीब करीब तीन दशमलव छः आठ सिलेंडर्स की खपत हुई है। लेकिन फिर भी ये मान है कि पूरे साल के भीतर आमतौर पर उज्ज्वला योजना में औसत जितने लाभार्थी हैं वो तीन चार से ज़्यादा सिलेंडर इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं।
नहीं ले रहे। GST Council की बैठक से जुड़ी खबर आज की सबसे बड़ी खबर। GST Council की इस बार की बैठक में Gutka कंपनियों की तरफ से टैक्स चोरी पर लगाम लगाने के लिए तैयार रिपोर्ट पर चर्चा हो सकती है। सरकार ने अलग से एक मंत्री का समूह बनाया था जिस पर जो जिनको ये सलाह देनी थी, ये सिफारिश देनी थी इस संगठन को कि आखिर रिपोर्ट देकर ये बताना था कि चोरी कैसे हो रही है, कौन कर रहा है, किस तरह कर रहा है। मंत्री समूह की रिपोर्ट तैयार हो चुकी है। 17 दिसंबर को ऑनलाइन होने वाली GST Council की बैठक में उस पर चर्चा संभव है। सर, गुटखा उद्योग को लेकर अलग से एक मंत्री समूह बनाना पड़ा, ऐसा क्यों?
गुटखा उद्योग पान मसाला और गुटखा उद्योग भारत के टैक्स सिस्टम का जीएसटी से पहले के युग के दौरान भी, प्री जीएसटी एरा के दौरान भी टैक्स चोरी के लिए कुख्यात भी रहा है और पूरे टैक्स सिस्टम की सबसे बड़ी समस्या रहा है। 2017 के बाद से पूरी पूरी की पूरी GST Council यहाँ हो रही टैक्स चोरी का समाधान नहीं ढूंढ पाई है। गुटखा के ऊपर हाईएस्ट लेवल पर अट्ठाईस फीसदी की दर से टैक्स लगता है। आ, ये माना जा रहा है जाता है कि आ, पूरा का पूरा गुटखा उद्योग जितनी टैक्स की की लायबिलिटी बनती है शुभम, उससे केवल एक तिहाई लायबिलिटी का टैक्स पे करता है और ये सबसे बड़ी टैक्स चोरी है जो जीएसटी के की नाक के नीचे हो रही है। और पूरी GST Council और सरकारें और वित्त मंत्रालय मिलकर जब इस इसका समाधान नहीं निकाल पाए तब उनको एक मंत्रियों की समिति बनानी पड़ी। उस मंत्रियों की समिति ने अब अपना प्रस्ताव सामने रखा है। सत्रह तारीख को जो बैठक होने वाली है वहां से इस समिति से गुटखा उद्योग के लिए पर टैक्स की सख्ती का एक नया बड़ा चाबुक चल सकता है, इसकी संकेत मिल रहे हैं क्योंकि GST Council इसकी पूरी तैयारी कर रही है। हालांकि कुछ दुविधाएं भी हैं इसमें।
सर, गुटखा उद्योग पर जो टैक्स को लेकर सरकार की दुविधा है वो है क्या?
सबसे बड़ी दुविधा यह है कि GST Council अभी ये नहीं तय कर पाई है कि कि गुटखा उद्योग पर कैपेसिटी के आधार पर टैक्सेशन किया जाए या ना किया जाए। आमतौर पर पुरानी व्यवस्था में गुटखा कंपनियां जित, जितना उत्पादन करती थी उस उत्पादन क्षमता को ध्यान में रखकर, उनके पास जो मशीनें या पैकेजिंग होती थी उसके आधार पर उसको ध्यान में रखकर उन पर टैक्स लगाया जाता था। जीएसटी की व्यवस्था में कैपेसिटी आधारित टैक्सेशन संभव नहीं है क्योंकि जीएसटी प्रोडक्ट ऐसा सप्लाई बेस्ड टैक्स है जिसमें आप जो कच्चे माल की सप्लाई करते हैं उसके आधार पर आपको पर टैक्स लगाया जाता है, क्योंकि इनपुट टैक्स क्रेडिट उसी व्यवस्था से मिलता है। इस काउंसिल ने ने इस पर चर्चा करते हुए ये पाया कि अगर वापस कैपेसिटी आधारित टैक्सेशन वाली व्यवस्था ही लागू की रखी जाती है की जाती है तो गुटखा उद्योग को टैक्स के दायरे में, में नहीं लाया जा सकता, क्योंकि यहाँ जबरदस्त अंडर रिपोर्टिंग है उत्पादन की, जितना उत्पादन होता है उससे कम रिपोर्ट किया जाता है। और इस दुविधा के कारण अब GST Council को कुछ बड़ा रेडिकल फैसला करना पड़ेगा और वो रेडिकल फैसला शायद गुटखा गुटखा उद्योग में जो टैक्स चोरी है उसे रोक पाएगा। लेकिन काउंसिल का यह मानना है कि इन जीएसटी के दायरे के भीतर उत्पादन आधारित टैक्सेशन लाने के लिए के लिए फिर बहुत सारे अन्य क्षेत्रों में को भी इसके दायरे में इस तरीके की आ, का टैक्सेशन लगाने की मांग वहां से उठ सकती है।
सर, अब अगर मान लीजिए सिफारिशें आएंगी, उसके बाद GST Council फैसला लेगी, किस तरीके के फैसले लिए जा सकते हैं जो टैक्स चोरी रुके?
दो चीज़ें ऐसी संभावना के तौर पर दिख रही हैं, आ, हमारे पास GST Council की बैठक के बाद पता चलेगा। पहली चीज़ तो ऐसा लग रहा है कि गुटखा बनाने में जिस कच्चे माल का इस्तेमाल होता है उसमें से कुछ कच्चे माल को गुटखा वाली टैक्स के स्लैब के दायरे में ला ले आया जाए, जैसे मेंथा oil जैसी चीज़ें जिन पर 28 परसेंट के आसपास ड्यूटी लगा दी जाए, क्योंकि इनके जरिए ये ट्रैक किया जा सकेगा कि जो कच्चा माल आ रहा है उस कच्चे माल पर के इस्तेमाल के आधार पर कंपनी की उत्पादन क्षमता कितनी ज़्यादा है।
कितनी
और चूंकि कच्चे माल का सप्लायर इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए के लिए अप्लाई करेगा या उसके लिए भरेगा तो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन ये समझ पाएगा कि जिस कंपनी से जिस कंपनी को कच्चा माल गया है वहाँ कितना गुटखा बनता है। और ऐसा होता है तो जो संकेत मिल रहे हैं उस हिसाब से गुटखा बनाने में, पान मसाला और गुटखा बनाने में जो में कई सारे जो इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल होते हैं उनमें से कुछ इंग्रेडिएंट्स पर अलग-अलग टैक्स की दरें तय की जा सकती हैं। पर लेकिन ये जटिल और कॉम्प्लिकेटेड व्यवस्था है, है ये देखना होगा कि कंपनियां की GST Council इसका समाधान कैसे निकालती या फिर ट्रांजैक्शन के आधार आधार पर या किसी दूसरे स्थिति दूसरे दूसरे तरीके से गुटखा कंपनियों पर सख्ती करेगी। और एक और बड़ी दुविधा इसमें कि सख्ती लागू हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी, क्योंकि गुटखा कंपनियों पर टैक्स लगाने की कोशिशें पिछले दो दशक से चल रही हैं और वो थोड़ी बहुत चलने के बाद बीच में बैठ जाती हैं। तो इसलिए लेकिन इस बार GST Council की बैठक से बजट वगैरह के लिए तो शायद कुछ बड़ा निकलने की संभावना नहीं, पर यह बड़ा फैसला शायद इस बार काउंसिल की बैठक से आ सकता है।
हम्म, मतलब गुटखा स्वास्थ्य के लिए ही हानिकारक नहीं है, जीएसटी के लिए भी हानिकारक है। अब खबर तेल के बाजार से। Turkey की बॉस्फोरस खाड़ी में ऑयल टैंकरों का जाम लगने की वजह से दुनिया भर में तेल सप्लाई पर असर पड़ सकता है, ऐसी आशंका जताई जा रही है। इसको जी सेवन देशों की तरफ से रूसी तेल पर कैपिंग के असर के तौर पर भी देखा जा रहा है। सर, पहला सवाल तो यही है, समुद्र में ट्रैफिक जाम लग कैसे गया?
अब ये पहला असर है रूस के ऊपर जो कच्चे तेल की कैपिंग लगाई गई है, यानी साठ Dollar से ज़्यादा महंगा कच्चा तेल रूस नहीं बेच पाएगा, उसका पहला असर इस पर के कारण ये जैसे ही वो कैपिंग आई उसके अगले पिछले तीन दिनों के अंदर बॉस्फोरस का जो स्ट्रेट है, यानी बॉस्फोरस स्ट्रेट से और डेंडरस स्ट्रेट से जाने वाले जो जहाज़ जो काले सागर से, black sea से, रूस से तेल लेकर आते हैं, वो वहाँ खड़े हो गए हैं और ये अब जाम लगातार बढ़ता जा रहा है। है एक लंबी कतार Turkey के, के की समुद्री सीमा के आसपास दिखाई देती। वजह यह है कि Turkey के अधिकारी अब हर कंपनी से, हर हर शिपिंग कंपनी से और जाने वाली कंपनी से से कागज़ और दस्तावेज चेक कर रहे हैं कि उन्होंने तेल किस कीमत पर लिया है, उन्होंने बीमा के नियमों का पालन किया है कि नहीं किया, वो महंगा तो तेल नहीं है। और इस पूरी प्रक्रिया में लंबा समय लग रहा है। हालांकि जो ये कहा शिपिंग कंपनियों की तरफ से कहा गया है कि जब उन्होंने अपलोड किए इस तेल को, को लोड किया था तब उन्होंने इन सारे नियमों का पालन किया था, पर Turkey का कहना है कि वो वहाँ से पास होने वाले सारे जहाज़ों के लिए जी सेवन के नियमों के तहत तो अप ये प्रमाण पत्र लेना या एनओसी लेना जरूरी है कि उस कैपिंग के तहत लगाया गया ते, आ, लिया गया तेल है कि नहीं। और इसका बड़ा असर हमें आ, कई सारे देशों को जाने वाले तेल पर दिखाई दे रहा है। और अब स्थिति यह है कि पिछले दो दिन के अंदर अमेरिका और यूके, यूके अमेरिका और ब्रिटेन को भी Turkey से इस मामले में बात करनी पड़ी है कि ये कंटेनर्स का जाम खुलवाया जा सके, नहीं तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पहुंचने वाले कच्चे तेल में, में कमी आएगी। लेकिन, आ, में लेकिन आ, प्रक्रिया इतनी जटिल है, इतने सारे स्टेक होल्डर्स हैं कि इसकी मंजूरी में अंकारा को या जो Turkey का शिपिंग प्रशासन है उसको समय लग रहा है।
सर, भारत पर भी इसका असर पड़ेगा?
हाँ, भारत पर इसका बड़ा असर पड़ रहा है। ऐसा पता चल रहा है कि करीब 18 मिलियन बैरल कजाख क्रूड लेकर चले हुए शिप्स, 20 डिफरेंट कैरियर्स भी इस आ, black sea के, Turkey के के बास्फोरस स्ट्रेट के जाम में फंसे हुए हैं। ये ये कजाख क्रूड लेकर भारत आ रहे थे। अब इन क्रूड्स के, इस क्रूड की सप्लाई का असर अगर बाज़ारों में दिखता है तो फिर फिलहाल कच्चे तेल की कीमतों में, में मांग ना होने का दबाव दिख रहा है, लेकिन ये ये जाम आने वाले समय में कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी कर सकता है।
रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin ने OPEC संगठन की तर्ज पर नेचुरल गैस उत्पादन करने वाले देशों का संगठन यानी नेचुरल गैस यूनियन बनाने का प्रस्ताव दिया है और उनके इस प्रस्ताव को प्रमुख नेचुरल उत्पादक देश कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के साथ बात भी की गई है इस प्रस्ताव को लेकर। लेकिन उज्बेकिस्तान के ऊर्जा मंत्री ने कहा है कि नेचुरल गैस के लिए वे अपने देशों के हितों से समझौता नहीं कर सकते। कजाकिस्तान की तरफ से कहा गया है कि वे रूस के प्रस्ताव पर विचार करेंगे। सर, इस पर सहमति बन पाएगी?
एक नया OPEC बनाने की तैयारी चल रही है, क्योंकि नेचुरल गैस के जो रिजर्व्स हैं वो सेंट्रल एशिया के देशों में, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान में भी हैं और ईरान में भी हैं। हमने देखा कि दुनिया में एक नया ध्रुव बन रहा है चीन के आसपास, जिसमें चीन, रूस और ईरान शामिल हैं। Putin की कोशिश है कि जिस तरह से एक बड़ा कार्टेल OPEC देशों का तेल को लेकर है, जिसमें कि Putin भी शामिल हैं OPEC प्लस देशों में, ठीक उसी तरीके का एक बड़ा कार्टेल गैस के उत्पादक दे, देशों का भी बनाया जाए, ताकि पूरी दुनिया के बाजार में कीमतें तय करने का, उत्पादन नियंत्रित करने का अधिकार उनके पास रहे। Putin ऐसा इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि Putin ये चाहते हैं कि उनकी गैस चूंकि यूरोप जाना बंद हो चुकी है, तो अगर इस तरीके की कोई को, का, की कोई संधि बनती है तो वो अपनी पाइपलाइनों में थोड़ा बदलाव करके, रास्ता बदलकर इस रास्ते से दुनिया के अन्य बाजारों में गैस की आपूर्ति खोल सकते हैं या, या इनके बंदरगाहों के जरिए गैस भेज सकते हैं। लेकिन अभी व्लादिमीर Putin की कोशिश सफल होती नहीं दिख रही है, क्योंकि वही स्थिति जो तेल के बाजार में है, एक बहुत बड़ा गैस प्रोड्यूसर कतर इससे बाहर है, कतर दुनिया का बड़ा गैस प्रोड्यूसर, और दूसरा अमेरिका जो कि दुनिया का बड़ा, बहुत बड़ा नेचुरल गैस प्रोड्यूसर है, वो भी फिलहाल इस तरीके के किसी यूनियन को बनाए जाने में या इस तरीके के किसी कार्टेल को बनाए जाने के पक्ष में नहीं है। लेकिन जो संकेत बाजार से हैं, हैं व्लादिमीर Putin अपने आप प्रयास छोड़ेंगे नहीं। दुनिया के ते, के गैस उत्पादक देश धीमे धीमे तेल उत्पादक जैसी देशों जैसी बार्गेनिंग पावर हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए ये, ये, ये मुहिम धीमे धीमे आने वाले समय में गति जरूर पकड़ेगी।
तो ये था हमारा आज का Money Central. अगली मुलाकात आपसे रविवार को सुबह सवा ग्यारह बजे इकोनॉमिकम में, Money Central में सोमवार को। सर, इकोनॉमिकम में इस बार क्या खास होगा?
इस बार इकोनॉमिकम में हम बजट की एक ऐसी संभावना पर बात करेंगे, एक ऐसी परिस्थिति में पर बात करेंगे जो भारत के लिए इस बार बजट के संदर्भ में ध्यान रखना ज़रूरी है। भारत के इतिहास से आई एक बड़ी ताकत जो पिछले सात आठ दस सालों में भारत ने खो दी और अब उसे फिर हासिल करने की कोशिश की जा रही, वो क्या ताकत थी, अब हम क्या कर रहे हैं और क्यों भारत की आर्थिक विकास दर के अगले तीन साल देश के भीतर कितनी मांग होती है इससे तय नहीं होंगे, बल्कि भारत के सामानों की दुनिया के बाजारों में कितनी मांग होती है इससे तय होंगे। इसे जानने के लिए इस बार का इकोनॉमिकम देखिए, जो बिल्कुल सामान्य चर्चाओं के और संदर्भों से अलग आपको एक नए हिस्से में क्या चल रहा है उसके बारे में बताएगा।
चलिए, तो ये था हमारा इकोनॉमिकम का टीजर और ये था हमारा आज का Money Central. चलते चलते आपको छोड़ जाते हैं एक खास पैकेज के साथ। पैकेज इस बात पर है कि आपने भी हाल फिलहाल में त्योहारों के दौरान एयरपोर्ट पर गए, आप आपने सफर किया, अगर किया होगा तो आपको वहां अफरा तफरी सी दिखी होगी, अव्यवस्था दिखी होगी। इसका कारण क्या है, वजह क्या है, हो क्या रहा है, सब कुछ आपको पता चलेगा इस स्पेशल रिपोर्ट में।
कोरोना काल में यात्रियों की कमी से जूझने वाला एविएशन सेक्टर अब यात्रियों की संख्या में हुई बेतहाशा बढ़ोतरी को झेल रहा है। कोरोना से जुड़ी सारी पाबंदियां खत्म होने के बाद हवाई यात्रा करने वालों की भीड़ बढ़ गई है। सभी प्रमुख हवाई अड्डों पर यात्रियों की लंबी कतारें दिख रही हैं और यात्रियों को भी पहले के मुकाबले ज्यादा किराया भरने के साथ हवाई अड्डों पर बड़ी असुविधाओं का सामना करना पड़ रहा है। सबसे ज्यादा खराब हालात दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की है। इसके अलावा बेंगलुरु हवाई अड्डे पर डोमेस्टिक डिपार्चर के छोटे सिक्योरिटी चेक के कारण दिक्कतें हो रही हैं। नवरात्र में दुर्गा पूजा के दौरान कोलकाता एयरपोर्ट पर अव्यवस्था का माहौल सुर्खियों में था। कोलकाता एयरपोर्ट पर व्यस्त दिनों में यात्रियों की संख्या बमुश्किल चालीस हजार तक पहुंचती थी, लेकिन इस साल पूजा के दौरान आंकड़ा पचास हजार के भी पार निकला। कोविड महामारी से पहले एक दिन में अधिकतम घरेलू हवाई यात्रियों का रिकॉर्ड चार दशमलव शून्य सात लाख हुआ करता था, लेकिन कोरोना खत्म होने के साथ यह रिकॉर्ड टूट गया है। बीते सोमवार यानी 5 दिसंबर को यह आंकड़ा चार दशमलव एक तीन लाख के पार निकल गया। इससे पहले 26 नवंबर को चार दशमलव शून्य छह लाख और 27 नवंबर को चार दशमलव एक शून्य लाख लोगों ने घरेलू उड़ानों से यात्रा की थी। अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की भीड़ में भी बेतहाशा बढ़ोतरी हुई है। पिछले साल अक्टूबर में लगभग 22 लाख अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों ने हवाई उड़ान भरी थी और इस साल अक्टूबर में यह आंकड़ा सैंतालीस लाख के पार पहुंच चुका है। अप्रैल से अक्टूबर में अंतर्राष्ट्रीय हवाई यात्रियों का आंकड़ा देखें तो पिछले साल के मुकाबले तीन गुना से ज्यादा बढ़कर तीन करोड़ के पार हो गया है। पिछले साल संख्या चौरासी लाख थी। हवाई अड्डों पर यात्रियों की भीड़ बढ़ने से बने अव्यवस्था के माहौल ने अब जाकर सरकार की नींद खोली है। हाल ही में एविएशन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने एयरपोर्ट मैनेजमेंट से जुड़े सभी पक्षों के साथ बैठक की और जल्द से जल्द व्यवस्था को दुरुस्त करने का निर्देश दिया। सरकार की तरफ से एयरपोर्ट की व्यवस्था को सुधारने के लिए कई उपाय भी सुझाए गए हैं। व्यस्त घंटों में उड़ानों के अराइवल और डिपार्चर की व्यवस्था को अच्छे से प्लान करने के लिए कहा गया है। साथ में सिक्योरिटी चेक और इमिग्रेशन से जुड़ी व्यवस्था को सरल करने के लिए भी कहा गया है। लेकिन जब तक व्यवस्था ठीक नहीं होती तब तक ज्यादा किराया देने के बावजूद यात्रियों को हवाई अड्डों पर मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। Money9 के लिए सुभाष सुमन की रिपोर्ट।
ऐसे ही का तमाम ये कंबो दीवार कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।